Manoj Muntashir के साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ और इस सब के जिम्मेदार है आप लोग। जी हाँ, जिस तरीके से आपने Adipurush फिल्म का बहिष्कार किया और Adipurush फिल्म बनाने वालों का बहिष्कार किया, उसी के फलस्वरूप हुआ है जो हुआ है। हुआ यूं है कि सोनी टीवी पे एक प्रोग्राम आता है इंडियाज गॉट टैलेंट, और उस शो के अंदर Manoj Muntashir जज किया करते थे। उनके साथ किरण खेर, बादशाह और चरण गोबर, सॉरी करण जौहर भी जजिंग किया करते थे। उस शो में से अब Manoj Muntashir को बर्खास्त कर दिया गया है। अब दोबारा आपको इंडियाज गॉट टैलेंट में Manoj Muntashir जजिंग करते हुए दिखाई नहीं देंगे। और इस खबर की जानकारी दी है दीपक चौरसिया ने अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल से, और बाकी न्यूज आर्टिकल में भी इस खबर की पुष्टि हो चुकी है। और यही नहीं, Manoj Muntashir को केंद्र सरकार और राज्य सरकार से जो प्रोजेक्ट्स मिले थे वो भी उनसे छीन लिए गए हैं, और जो प्रोजेक्ट्स उनको दिए जाने वाले थे वो भी हटा दिए गए हैं। तो Manoj Muntashir के पास अब शायद कुछ बचा नहीं है। जो उनकी काम था वो उनसे छीन लिया गया है, और जो उनकी आवाम थी, जो उनके फैंस थे, वो भी अब कम होने लगे हैं। तो दोनों तरफ से जो है Manoj Muntashir अब फंस चुके हैं। और ऐसा क्यों हुआ? Manoj Muntashir ने जो किया उसी का कर्म उनको मिला। ये बोलना कि बजरंग बली भगवान नहीं भक्त थे, उनको भगवान हमने बनाया है। फिल्म रिलीज होने से पहले ये बोलना कि Adipurush रामायण के ऊपर बेस्ड है, और फिल्म रिलीज होने के बाद ये बोलना कि हम सिर्फ प्रेरित हुए हैं रामायण से, Adipurush रामायण नहीं है। और बार-बार अपनी गलतियों की सफाई देना, बेफिजूल के तर्क देना, इन सभी कारणों की वजह से ये हुआ है Manoj Muntashir के साथ। ये सब होने के बाद Manoj Muntashir की तरफ से एक माफीनामा आया है। आइए जरा पढ़ते हैं कि क्या लिखा है Manoj Muntashir ने। तो ये लिखते हैं, मैं स्वीकार करता हूं कि फिल्म Adipurush से जन भावनाएं आहत हुई है। अपने सभी भाई बहनों, बड़ों, पूज्य साधु संतों और श्री राम के भक्तों से मैं हाथ जोड़कर बिना शर्त क्षमा मांगता हूं। भगवान बजरंग बली हम सब पर कृपा करे, हमें एक और अटूट रहकर अपने पवित्र सनातन और महान देश की सेवा करने की शक्ति दे। जनाब, बहुत देर कर दी आपने माफी मांगते मांगते। जब आपकी फिल्म Adipurush फ्लॉप हो चुकी है, जब आपकी फिल्म सिनेमाघरों से उतरने लगी है, जब आपके पास खोने को कुछ और बचा नहीं, तब आप माफी मांग रहे हो। अरे ये काम तो आपको बहुत पहले कर देना चाहिए था। जब आपकी फिल्म रिलीज हुई थी उसके कुछ दिनों के भीतर अगर आप क्षमा मांग लेते तो शायद जनता आपको माफ कर देती, लेकिन उस वक्त तो आप सिर्फ कलेक्शन गिनने में बिजी थे। उस वक्त तो आप मीडिया के सामने आके अपनी गलतियों को सही साबित कर रहे थे।
और बोल रहे थे कि ये सब डायलॉग्स मैंने जानबूझकर डाले हैं इस फिल्म के अंदर, डेलिबरेटली डाले हैं ताकि ये फिल्म बच्चों तक पहुंच सके। अरे बच्चों तक छोड़िए, ये फिल्म तो 300 करोड़ के आंकड़े तक भी नहीं पहुंच पा रही है। खैर, देर आए दुरुस्त आए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात करते हैं जीत विन एप्लीकेशन की। ये इंडिया का मोस्ट ट्रस्टेड और लीगल गेमिंग एप्लीकेशन है। जीत विन में साइन अप करते ही आपको मिलता है पांच सौ रुपए फ्री साइन अप बोनस, जिसको आप यहाँ खेलकर निकाल सकते हैं। और यही नहीं, आप आईफोन और कैश प्राइस भी जीत सकते हैं। जीत विन में साइन अप करते ही आपको मिलते हैं पांच फ्री स्पिन, और अगर आप ये प्रोमो कोड इस्तेमाल करते हैं तो बिना किसी डिपॉजिट इन्वेस्टमेंट के आप life time free cricket, football, kabaddi देख सकते हैं। जीत विन में डिपॉजिट और विड्रॉल इंस्टेंट है और कस्टमर सपोर्ट सभी लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। और मिनिमम डिपॉजिट है सिर्फ सौ रुपए। अगर आप जीतविन में सौ रुपए डिपॉजिट करते हैं तो आपको 200% वेलकम बोनस प्रमोशन भी मिल सकता है। तो अभी साइन अप करें, मेरा प्रोमो कोड इस्तेमाल करें और ज्वाइन करिए। और बात करें Adipurush की कमाई की, तो पहले तीन दिन जहां इस फिल्म ने 220 करोड़ कमाए थे ऑल ओवर इंडिया, वहीं अगले 20 दिनों में इस फिल्म ने महज 60 करोड़ रुपए कमाए। और कुल मिला के अभी तक इस फिल्म ने 23 दिनों में दो सौ छियासी करोड़ रुपए का बिजनेस किया है। सोचिए, 700 करोड़ की बनी फिल्म इंडिया के इतिहास की सबसे महंगी फिल्म है ये 700 करोड़ की फिल्म Adipurush, और ये फिल्म अभी 300 करोड़ का आंकड़ा भी छू नहीं पाई है। इतनी बड़ी फ्लॉप साबित हुई है ये फिल्म। और बात करें अगर रेटिंग की, तो आईएमडीबी पर इस फिल्म को 10 में से 3.8 रेटिंग मिली है। 3.8, इतनी बकवास रेटिंग मिली है इस फिल्म को। तो हर जगह से जो है ये फिल्म खत्म हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है। इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी इनके पास इस फिल्म को बड़ा बनाने की, इतिहास के पन्नों में दर्ज कराने के, लेकिन इन सब का ध्यान था सिर्फ और सिर्फ पैसा छापने में। पैसा छापना बुरी चीज नहीं है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पैसा छापना और अपनी जो मूल भावनाएं हैं उनको भुला देना, ये गलत है। अगर आपने ये 700 करोड़ रुपए एक अच्छी फिल्म बनाने में लगाए होते ना, तो ये फिल्म इतिहास के पन्नों में दर्ज हो जाती। लेकिन आपने क्या दिखाया? आपने सिर्फ और सिर्फ फालतू का इस फिल्म के अंदर एक्शन डाल दिया, बेफिजूल के आपने वीएफएक्स डाल दिए, कहीं से मार्वल, कहीं से एवेंजर, कहीं से कुछ डाल के पूरी खिचड़ी पका दी, क्योंकि आपका ध्यान था सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने में। इस फिल्म के अंदर कोई इमोशंस ही नहीं है, एक आंसू तक नहीं आया मेरी आंख से इस फिल्म को देखकर। और वहीं अगर हम रामायण देखते हैं, उसको सुन भी लेते हैं ना, उसको महसूस कर लेते हैं, तो हमारी आंखों से आंसू आ जाते हैं। वो इमोशंस है रामायण का। लेकिन आपने रामायण को एक साइंस फिक्शन फैंटेसी मसाला फिल्म बना दिया। रामायण हमारा गौरवान्वित इतिहास है। अरे आपकी फिल्म ने जो तीन दिन में पैसे कमाए हैं ना, 220 करोड़ रुपए, वो सिर्फ और सिर्फ कमाए हैं श्री राम के नाम से, हनुमान के नाम से, रामायण के नाम से, क्योंकि ये जनता, ये भक्त अपने आराध्य को बड़े पर्दे पर देखना चाहते थे। इस वजह से ये लोग दिल में आस्था लेकर गए थे अपने परिवार के साथ कि रामायण देखेंगे।
लेकिन आपने क्या किया? आपने उनकी आस्थाओं को ठेस पहुंचाई है, आपने हमारी रामायण का मजाक उड़ाया है। इसी वजह से आपको एक कर्म मिल रहा है। और कलयुग में कहा गया है कि कर्म आपको तुरंत मिलेगा, ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। इस हफ्ते की कमाई की बात करूं तो मंडे को इस फिल्म ने कमाए महज तीन लाख रुपए, ट्यूसडे को तीन लाख रुपए, वेनसडे को ढाई लाख रुपए और थर्सडे को दो लाख रुपए। सोचिए, अब कौड़ियों के भाव आ गई है ये फिल्म। यह है जनता की ताकत, यह है ऊपर वाले की ताकत। आप मुझे बताइए comment करके कि आपकी क्या राय है, क्या Manoj Muntashir की माफी कबूल करी जाए, क्या उनको माफ कर दिया जाए? जो भी आपकी राय हो मुझे बताइए। कोई भी शिकायत या कोई सुझाव देना हो तो आप मुझे Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।